नमस्कार, LIVE24 पर आपके साथ मैं हूँ शिवानी ठाकुर। सावन का महीना और बारिश ना हो, ऐसा संभव नहीं, लेकिन रविवार को इंद्र का रौद्र रूप मिलेनियम सिटी का दम भरने वाले गुरुग्राम को जलगांव बना दिया। जिधर नजर घुमाओ सिर्फ पानी ही पानी। ओल्ड गुरुग्राम हो या डीएलएफ वाला इलाका, हर तरफ जलभराव देखने को मिला। पूरा शहर एक झील की तरह दिखता नजर आया। बारिश इतनी हुई कि इसने 42 साल का रिकॉर्ड तोड़ दिया है। रविवार दोपहर तक 150 एमएम बारिश रिकॉर्ड की गई। आगे भी बारिश के ऑरेंज अलर्ट को दिखाते हुए डीसी ने सोमवार को लोगों से वर्क फ्रॉम होम की सलाह दी। वहीं स्कूलों में भी छुट्टियों का ऐलान किया गया है। पानी का प्रेशर इतना अधिक था कि शहर से निकलने वाली बादशाहपुर ड्रेन की दीवार टूट गई। अधिक बारिश के कारण जिला प्रशासन, जीएमडीए, नगर निगम और ट्रैफिक पुलिस के अधिकारी सड़कों पर उतर आए, लेकिन स्थिति संभाल में नहीं आई। इधर गुरुग्राम में सोमवार को भारी बारिश की चेतावनी मौसम विभाग ने दी है। हालात को देखते हुए प्रशासन ने सोमवार को स्कूल बंद करने के आदेश दिए हैं। आपको बता दें कि बारिश के प्रभाव से हाईवे और अंडरपास भी अछूते नहीं हैं। सुबह को करीब चार घंटे की बारिश ने पूरे शहर को पानी पानी कर दिया। शहर के सुभाष चौक, राजीव चौक और हीरो होंडा चौक अंडरपास में पानी भर गया। इसके चलते यहां पर ट्रैफिक भी डाइवर्ट करना पड़ा। इसके अलावा हाईवे पर नरसिंहपुर इफो चौक, सेक्टर इकतीस, सिग्नेचर टावर, शहर चौक, सरहोल टोल और एम्बियंस मॉल के पास जलभराव था। सुभाष चौक और हीरो होंडा चौक का पानी निकालकर यहां पर कई घंटों के बाद ट्रैफिक संचालन हो पाया। यहां पर बाढ़ जैसे हालात हो गए। हाईवे पर नरसिंहपुर पर भी तीन फुट तक पानी था। यहां पर सर्विस लेन के साथ साथ मेन कैरीवेज में पानी आ गया था, जबकि राजीव चौक सबवे का पानी अभी तक नहीं निकल पाया था। पुलिस थाने में भी पानी भर गया है। शहर के सदर सिटी और सिविल लाइन पुलिस थाने में पानी भर गया। सबसे अधिक जलभराव सुभाष चौक स्थित सदर पुलिस थाने में था। यहां पर थाने के पूरे कैंपस में पानी भर गया। यहां पर जलभराव की समस्या कई सालों से है। सुभाष चौक पर फ्लाईओवर और रोड चौड़ीकरण के निर्माण के चलते यहां पर ड्रेनेज सिस्टम गड़बड़ाने से ये दिक्कत आ रही है, लेकिन जीएमडी यहां पर समस्या का समाधान नहीं कर पा रहा है। सेक्टर इकतीस, चालीस, छियालीस, Greenwood city, south city two, sector चार, Laxman Vihar, Palam Vihar, Surya Vihar, Gandhinagar, Basai enclave, Saraswati enclave, Bhawani enclave, Rajiv Nagar, Sheetla colony आदि एरिया में और मार्केट तथा लोगों के घरों में भी पानी घुस गया है। यहाँ पर देर शाम तक पानी नहीं निकल पाया था। गुरुग्राम में भारी बारिश के कारण प्ले स्कूल और इंटर तक के स्कूलों में छुट्टी घोषित कर दी गई है। मौसम विभाग की ओर से भारी बारिश का अलर्ट जारी होने के बाद प्रशासन ने एहतियातन स्कूल को बंद कर दिया है। सोमवार को स्कूलों की छुट्टी को लेकर उपायुक्त निशांत कुमार ने आदेश जारी किए।
दूसरी ओर स्कूलों की ओर से भी पेरेंट्स को मैसेज भेजकर सोमवार की छुट्टी के बारे में बताया गया है। जिला प्रशासन का कहना है कि सोमवार को मौसम विभाग से जानकारी लेने के बाद मंगलवार को स्कूलों का अवकाश किए जाने के संबंध में फैसला लिया जाएगा।